मुंगेर में एक ओर जहां इस्टेट के दोरा सभी स्वास्त अंस्थानों के डॉक्टर और स्वास्त कर्मियों को बायोमेटिक उपस्तती को अनिवार कर दिया गया है वहें परमंडलिया द्वरा सिधा निर्देश दिया गया है कि विना बायोमेटिक उपस्थती के किसी भी डॉक्टर और स्वास्थ कर्मियों को बेतन का बुक्तान नहीं किया जाएगा लेकि सदस्बताल परसासन की लापडवाई के कारण नाकेबल डॉक्टर बल्गी स्वास्थ कर्मियों के सामने भी अपना बायोमेटिक उपस्थती बनाने की समस्या उत्पन हो गई है क्योंकि सतरस्पताल डॉक्टर और स्वास्त कर्मियों की उपस्तिती बनाने को लेकर लगाए गए बायो मेंटिंग मसीन में कभी अटेंडेस बनता है तो कभी अटेंडेस नहीं बनता है जिसके एकार डॉक्टर और स्वास्त कर्मी काफी पढ़िसान है दरसल मुंगेर सतस्पताल के इमर्जेंसी वाड में ड्यूटी कर रहे डॉक्टर निरंजन कुमार ने बताए कि बायोमेटिक मसीन में फिंगर और फेस के साथ एटेंडेस बनता है लेकिन इस मसीन में कई भाई एटेंडेस नहीं बनता है तो कई भाइ एटेंडेस मनाने में आने और जाने का रिपोर्ट ही गलत हो जाता है जिसके एकान अटेंडेस बनाने में परिशानी हो रही है वहीं सतरस्पताल के इमर्जेंशी वाड में वाडवाई सियां मेहतों ने बताई कि आज वह सुवा आठ बजे ही ड्यूट्री पर आया है लेकिन अब तक उसका बायोमेटिक उपस्तिती नहीं बन पाया है मसीन में थंप लगाने पर अटेंडेस नहीं बन रहा है वाडवाई ने बता कि 26 दिसम्मर उनके दोया डियम काड़ियाले में इसको लेकर आवेधन दिया गया लेकिन काड़ियाले में उसका आवेधन नहीं लिया गया उसने सतरस्पताल परशासन जे मांग किया है कि बायोमेटिक मसीन ठीक किया जाए जिससे उपस्तिती बन सके तो क्या चाहते हैं अपने किया तो मेरा फोटो भी लिया गया अउठे अउठा लगाने पर भी ने बनता है चेहरा कभी कभी चेहरा देने पर भी बहुत मुश्किल से बनता है या कभी कभी नहीं बनता है और ऐसा मेरे साथ में इसके लिए हमने अगर मसीन चेहरा भी नहीं पाचान पाता है तो फिर मसीन उस मसीन की विश्वसिंता पर प्रस्तुद लगता है आज आपका हजरी बना है क्या है आज बहुत पहुत साथ में लेट से बना अच्छा से नहीं बना चेहरा जब दी एक चार पहुंच बार तब बना अच्छा में जब एटेनेल्स बनता है उसमें आके आप जेख लें तो ज्यादा आज आज रहेगा आप पता चल जाएगा किसका बनता है बताएंगे आपके जेशे हम आज सुआ है थे अमरा तो बहुत देर से बना वेकिन मेरे साथ मेरा पूर्ट करनी जयाम था बहुत प्रियास की अवेचारा देखिने उसका पनाने च्छा नाम हो आपको डाक्टर नेजन से इसे चर्ट अभी मैं दनिवार रहि यद्राद करनी देमें